देखो, थीम्स और बाकी चीज़ें तो सेम ही थी, लेकिन डिक्शन में चेंज आ गया था और स्टाइल में चेंज आ गया था। मैं बात कर रहा हूँ T.S. Eliot की दोस्तों। T.S. Eliot as a modern poet कैसे उन्होंने एवोल्यूशन किया, कैसे उनके स्टाइल में चेंज आ गया था, पहले उनकी पोएट्री कैसी थी और बाद में कैसे उनकी पोएट्री में चेंज आया, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, बहुत ही ज़रूरी भी। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूँ इस वीडियो के एंड में। T.S. Eliot एक हाईली क्वालिफाइड पोएट थे दोस्तों, लेकिन इसका ये मतलब नहीं था कि इनकी पोएट्री में सुधार नहीं हुआ था। इवोल्यूशन हर किसी का होता है, इनका भी हुआ था। क्रिटिक्स का ये मानना है कि इनकी पोएट्री के दो फेज़ थे। पहला फेज़ वो जब इन्होंने love song of J Alfred Prufrock, Gerontion, the Waste Land और हॉलो मैन जैसी कविताएं लिखी 1925 से पहले पहले का साल, पहले पहले के साल। फिर 1925 के बाद में लिखी पोएट्री जैसे ऐश वेनसडे और फोर क्वार्टेट्स। अब इन दोनों फेज में फ़र्क क्या था? थीम तो सेम सी थी दोनों फेजेस में, लेकिन स्टाइल चेंज कर दिया था इन्होंने अपना, टेक्निक चेंज कर दी थी। कैसे चेंज कर दी थी, पॉइंट टू पॉइंट समझाऊंगा, आपके दिमाग में बैठ जाएगी सारी बात जाके। देखो, अगर आपने T.S. Eliot की पोएट्री को खुद से पढ़ा हो तो आप देखना कि वेस्टलैंड तो पढ़ी होगी, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपने क्या देखी, अर्बन सेटिंग होती थी, यानी शहरों की ज़िंदगी पर लिखते थे। ऐसा कह सकते हैं कि उनके ऊपर फ्रेंच सिम्बोलिस्ट पोएट का इन्फ्लुएंस था, ख़ास तौर पर लेफॉर्ग, लेफॉर्ग और चार्ल्स बॉडलियर। ये लोग क्या है, फ्रेंच पोएट थे और ये लोग सिंबलिज्म की टेक्निक का यूज़ करके बड़ी-बड़ी सिटीज़ में रहने वाली लाइफ पर लिखते थे। तो इन पोएट से सीखकर T.S. Eliot ने मान लिया कि यार अपनी थीम्स भी ऐसी होगी, सिटी लाइफ में रहने वाले लोग, सिटी की भागदौड़ वाली लाइफ, पकड़े मांस की smell, newspaper, beer bottles, cocktail, cigarette, बिखरे हुए कमरे, ये सारी चीज़ें। तो पहले की पोएट्री में यानी हॉलो मैन तक की पोएट्री में आपको ये सारी चीज़ें मिलेगी। हॉलो मैन में मैं क्या कहूँगा, वेस्टलैंड तक की पोएट्री के अंदर आपको ये सारी चीज़ें मिलेगी। लेकिन 1927 में इनकी लाइफ में क्या चेंज आया, एलियट की लाइफ में, ये एंग्लो कैथोलिक चर्च के मेंबर बन गए। इसके बाद आपको इनकी पोएट्री में रिलीजियस इंटरेस्ट मिलेगा। ये चेंज नोटिसेबल था दोस्तों, इग्नोर नहीं किया जा सकता था। इवन आप हॉलो मैन को पढ़ लो, उसमें भी आपको ये चेंज देखने को मिलता है। बात अगर ऐश वेनसडे पर आए तो वो तो पूरी ही क्रिश्चियन थीम पर थी, and four quartets is also religious. एक और चेंज अगर आप नोटिस करोगे तो पहले इनकी पोएट्री में नेगेटिव अप्रोच होती थी, नेगेटिव पिक्चर दिखाते थे ये सोसाइटी की सबसे खराब नकारात्मक पहलू। लेकिन जब से ये क्रिश्चियनिटी में शामिल हुए, पोएट्री में पॉजिटिव पहलू भी दिखने लगे इनकी पोएट्री में। स्पिरिचुअलिटी तो पहले भी थी दोस्तों, मैं स्पिरिचुअलिटी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं नेगेटिव और पॉजिटिव अप्रोच की बात कर रहा हूँ।
ऐसा नहीं था कि आप समझो कि पहले ये अपनी पोएट्री में स्पिरिचुअलिटी की बात नहीं करते थे, करते थे, लेकिन बाद के फेज़ में ये ज़्यादा जोर देने लगे स्पिरिचुअलिटी पे। फ़र्क सिर्फ इतना था कि पहले वो मॉडर्न समाज की जो गंदगी थी वो खुले रूप में दिखाते थे, लेकिन बाद में इन्होंने उस गंदगी को पीछे धकेल दिया और स्पिरिचुअलिटी को आगे ले आए और एक ट्रू पोएट की तरह ब्यूटी दिखाने लगे, जैसे गुलाब के फूल, गार्डन, फाउंटेन, जूनिपर का पेड़। एलियट शहर के सफोकेटिंग माहौल से बाहर आ गए एक फ्रेश, जिंदा ज़िंदगी देने वाले एटमॉस्फेयर में। अब अगर इतना चेंज आ ही गया है तो थोड़ा सिंपल भी बनाना पड़ेगा अपना डिक्शन। डिक्शन की बात कर लेते हैं। जैसे वेस्ट लैंड लिखते समय हमको सबको फील हुआ था कि वो पोएम कुछ ज़्यादा ही डिफ़िकल्ट है। और दोस्तों इतना डिफ़िकल्ट होने का रीज़न ये भी था, मैं पर्सनली ऐसा मानता हूँ कि ये एज़रा पाउंड के कॉन्टैक्ट में थे बहुत ज़्यादा, उनके इन्फ्लुएंस में थे। कंडेंस कर करके दबा दबा के एक ऐसी पोएट्री इन्होंने लिखी जो कनेक्टिव मटेरियल्स को हटा देती थी पूरी तरीके से, और ऐसी डिफ़िकल्ट पोएट्री बन गई कि कुछ ही लोग समझ सकते थे उसको, ख़ास लोग। जब तक ऐसी पोएट्री की एक्सप्लेनेशन ना आए, मतलब इंटेलेक्चुअल लोग एक्सप्लेन ना कर दे ऐसी पोएट्री को, तब तक आम लोग तो बिल्कुल नहीं समझ सकते इसको। इसलिए आई ए रिचर्ड्स बोले कि मिस्टर एलियट पोएटिक शॉर्ट है, क्योंकि इन्होंने पूरे यूरोप के पुराने राइटर्स को भर भर के पोएट्री को इतना डिफिकल्ट बना दिया, इतना मुश्किल बना दिया। फिर बाद में इनको समझ में आया कि पोएट्री सिर्फ पढ़े लिखे लोगों के लिए नहीं लिखी जाती, बल्कि समाज के लिए लिखी जाती है। इसलिए मुझे सिंपल लिखना चाहिए ताकि सबके समझ में आए। यकीन नहीं आता ये वही T.S. Eliot थी जो रोमांटिक पोएट्री को इतना क्रिटिसाइज़ करते थे अपने शुरुआती फेज़ में, जो डिफ़िकल्टी को इतना पसंद करते थे, आज सिंप्लिसिटी की तरफ बढ़ने लगे। एक और चेंज ये था कि पहले ये अपनी पोएट्री में एक स्ट्रिक्ट ट्रेडिशनल आयम्बिक पेंटामीटर का यूज़ करते थे। जैसे वेस्टलैंड पढ़ो, उसके अंदर आपको स्ट्रिक्ट ट्रेडिशनल मीटर मिलेगा, लेकिन जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाओगे, पढ़ोगे, तो ऐसा लगेगा जैसे एलियट मीटर को लेकर उतने रिजिड सख्त नहीं रहे, फ्लेक्सिबल हो गए थे, मतलब नए तरीकों को अपनाने लगे थे। चेंज और है जो आप सब नोटिस करोगे, वैसे बताना ठीक है या नहीं मैं बता देता हूँ फिर भी। दोस्तों ये पहले क्रिश्चियनिटी की तरफ इतने झुके हुए नहीं थे जो बात की पोएट्री में देखने को मिला हमको। मतलब पहले तो इनको अपनी पोएट्री के लिए मिथ चाहिए थी, चाहे वो रोमन मिथ हो, ग्रीक मिथ हो, हिंदू मिथ हो, बौद्ध मिथ हो, किसी भी टाइप के मिथ। लेकिन जैसे ही ये एंग्लो कैथोलिक बने, बाद में सिर्फ आपको क्रिश्चियन ट्रेडिशन की बात मिलेगी, बाइबल की लैंग्वेज मिलेगी इनकी पोएट्री में। और एक लास्ट चीज़ और गिनवा देता हूँ कि पहले की पोएट्री ड्रामेटिक होती थी, मतलब पहले ये ड्रामेटिक पोएट्री लिखते थे, बाद में ये लिरिक पोएट्री लिखने लगे। इस तरह से T.S. Eliot का एवोल्यूशन हुआ था। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको कोई ना कोई हेल्प मिलेगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर लिया तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको आंसर राइटिंग में ये वीडियो काफ़ी हेल्प करेगी। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो।